महिला सुरक्षा से संबंधित जस्टिस वर्मा समिति की रिपोर्ट एक हेडिंग बनाइए, justice Verma committee report related to women's safety. ठीक है, इसमें ये कहा गया है, लिखें द कमेटी सजेस्टेड, समिति ने सुझाव दिया, दैट दिया कि that is a need to make the exciting punishment, punishments, exciting को मतलब एग्जिस्टिंग होना चाहिए, एग्जिस्टिंग लिखिए, punishment under the laws relating to crimes against women more stringent, stringent. समिति ने सुझाव दिया कि महिलाओं के खिलाफ अपराध से जुड़े कानूनों के तहत मौजूदा सजा को और सख्त किए जाने की आवश्यकता है, है ना। हाउएवर, हालांकि, यद्यपि, the committee has not suggested the death penalty, हालांकि समिति ने सजाएं मौत का सुझाव नहीं दिया, ठीक है ना, उन्होंने सजाएं मौत का सुझाव नहीं दिया। ओके, क्या सुझाव दिया जरा लिखिएगा। The committee has suggested that the under section 376(1), समिति ने सुझाव दिया कि धारा तीन सौ चौहत्तर एक, three seventy six one, clause one को ब्रैकेट में, three seventy six two three यानी three seventy six three, the, the convict should be kept in the life, should be kept the life imprisonment, यानी कि उम्र कैद दिया जाएगा उनको। समिति ने सुझाव दिया कि धारा तीन सौ छिहत्तर एक, तीन सौ छिहत्तर दो और तीन सौ छिहत्तर तीन के तहत दोषी सिद्ध को उम्र कैद दिया जाए।
और एक बच्चा आता है गैंग रेप, सुने हैं कि नहीं? गैंग रेप में कितने लोग होते हैं गैंग रेप में?
दो या दो से
हाँ, वो गैंग रेप हो जाएगा, ठीक है ना। ऐसे केसेस में उम्र कैद का प्रावधान है दोषी को।
अभी इसमें इससे पहले क्या अभी उम्र कैद नहीं है अभी इसमें मतलब तीन सौ छिहत्तर एक दो तीन।
हाँ, किसमें? ना, उम्र कैद नहीं है ना, उम्र कैद नहीं है। रेयर एंड रेयरेस्ट केस में जैसे बलात्कार है, महिलाओं के प्रति जुर्म है, फिर हत्या है, और हत्या का स्वरूप क्या है, रेयर एंड रेयरेस्ट होता है, है ना, तो उसमें फांसी की सज़ा भी हो सकती है, लेकिन उम्र कैद ऐसे नहीं है। असल में ऐसा नहीं बच्चा कि जितने भी आपने कानून को देखे होंगे, जो सोशल इश्यूज के कानून होते हैं, उसके क्लासिफिकेशन है सारे कानून के। कानून में भी जाएंगे तो तरह तरह के मिलेंगे। एक तो जैसे बच्चों को लेकर के, बच्चे, बलात्कार, हत्या, तो यहाँ फांसी, ये रेयर एंड रेयरेस्ट केसेस है। लेकिन यही चीज़ अगर महिला हो जाए, महिलाएं और बलात्कार, है ना, या चलो मान लो हत्या, इस केस से ये भिन्न है केस, क्योंकि इसमें जो महिला और बच्चे का क्लासिफिकेशन और डिफरेंस है। और यही केवल बलात्कार तक हो किसी महिला के साथ, बाकी कुछ नहीं। ये अलग-अलग अपराध की अलग-अलग श्रेणियां हैं। तो कोर्ट किसको एक प्रकार से हीनियस क्राइम मानता है। तो कई केसेस में महिलाओं को लेकर के एक सॉफ्टिकेटेड जो एटीट्यूड था वो पुरुषों पे छोड़ा गया था असल में। देखो यार, भावनाओं के पॉइंट ऑफ व्यू से माना जाता है, अभी भी हम लोग मानते हैं कि हर पुरुष महिलाओं के बीच ही बड़ा होता है, है ना। आचरण के सदाचार की आवश्यकता, आवश्यकता तुलनात्मक पुराने पीछे चले जाएं कि तुलना में आज के समाज को ज़्यादा है। देखो, संयुक्त परिवार आचरण के स्वयं पाठशाला थे। खेतीबाड़ी वाले परिवार जो थे, आपकी हरकतों पर कोई ना कोई किसी न किसी की दृष्टि पड़ जाती थी। गांव जो है पूरा एक कुनबा था। गांव के एक एक बच्चे को गांव का कोई दूसरा व्यक्ति अच्छी तरह जानता था।
और कार्य करने के क्षेत्र, स्थान सबकी बड़ी मतलब एक लिमिट थी। मतलब कहाँ स्कूल है, कहाँ खेत है, कहाँ कौन क्या काम कर रहा है, कैसे, कहाँ जाना है, कहीं आना है, नहीं जाना है, ये सब चीज़ें थी। आपने देखे होंगे कि जब जंगल था ना, तब लाशें नहीं मिलती थी उतनी, जितना अब बड़े-बड़े करोड़ों के घरों में लाशें मिलती हैं। शिकारी जंगल में नहीं है, शिकारी खेत खलिहान गांव में नहीं है, यानी हत्यारे वहाँ नहीं हैं। हत्यारे बड़े-बड़े करोड़ों के बिल्डिंगों के अंदर हैं, अच्छे-अच्छे फ्लैट में रहते हैं, अच्छी गाड़ियों से चलते हैं, अच्छे कपड़े पहनते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि फिर ये, ये परिवर्तन क्यों हुआ? आचरण कहाँ मिला? सदाचार कहाँ मिला? स्वभाव कहाँ मिला? कहते हैं भारत भावनाओं का देश है, भावनाएं कहाँ हैं? भावनाएं कहाँ हैं बताइए? जो हमारा बदलाव आया, चाहे जहाँ बदलाव आया, कम ज़्यादा जिम्मेदार तो कुछ चीज़ें हैं ना, अगर ये पनपी हैं तो। भाई पहले लोग कम पढ़ते लिखते थे, 40-50 लोगों के परिवार में रहते थे, हर बुरी हरकत पे किसी न किसी नज़र पड़ी जाती थी। गांव से आप गांव में प्रवेश करिए, गांव का आदमी पहले ही बता देता है वो आ रहा है, जैसे खुश होते थे कि शहर से आ रहा है। वो सबको चाचा ताऊ फलाना ढिमका नमस्कार करते अपने घर पहुंचता था। तो हमने जो बदलाव लाए, चाहे शहर में, शहरी ही बदलाव कहेंगे हम, उद्योगों में बदलाव, शहरों में बदलाव, आर्थिक बदलाव, सामाजिकी बदल दिया, समाज की बदला, हमारा आचरण स्वभाव बदल गया। तो जो हत्याएं जो है खुलेआम लोग जहाँ होना चाहिए, जो जिससे जहाँ डरना, आज जंगलों में खेतों में डर नहीं है, आज डर वीरान जगहों पे नहीं है, भरपूर शहरों में है। तो समाज तो बदल ही गया है ना। अगर समाज बदल गया है तो उस बदलाव के साथ इस बहाव को भी महसूस कीजिए। हाँ, हमारे पास क्या नहीं है, हम चाहते तो क्या नहीं हो सकते, लेकिन क्या हुआ के चक्कर में क्या होना चाहिए था, जब साथ था उसको हम छोड़ते चले गए।
लड़का शादी कर लेगा तो माँ बाप छोड़ देगा। हाँ, लड़का शादी किया तो माँ बाप छोड़ दिए, शहर आया तो गांव छोड़ दिया। क्यों? तो शहर हमारा गांव छोड़वा देता है, शादी हमारा परिवार छोड़वा देता है, और विकास हमारा विचार छोड़वा देता है। तो भैया विनाश के कतार में तो हम खड़े ही हैं। और कौन सा माई का लाल जो है इतना बड़ा इंसान बन गया कि इन विचारों को त्याग करके, इनको अपना करके एक साफ सुथरी जिंदगी जी सकता है? नेवर, हो ही नहीं सकता, इम्पॉसिबल। शहर के साथ गांव होना चाहिए, विवाह के साथ परिवार होना चाहिए, और विकास के साथ विचार होना चाहिए। अगर इसका संयोजन सही है तब तो ज़िंदगी पटरी पर है। अगर इस संयोजन में गड़बड़ी है तो गाड़ी कहाँ पलट जाएगी और मुंह कहाँ टूट जाएगा आपको आइडिया भी नहीं। आप किसी भी शहर में चले जाओ, किसी भी शहर में, किसी भी शहर में, कितनी भी दोस्ती हो, कितनी भी यारी हो, कितना भी याराना हो, लेकिन भरोसा कर सकते हैं इस पर हमें संदेह रहता है। और आप अपने गांव से, अपने परिवार से और अपने विचार से कितने भी दूर चले जाओ, लेकिन वापस आओगे तो सबसे ज़्यादा भरोसा वहीं पाओगे। और भरोसे में ज़िंदगी ठीक चलती है और धोखे में ज़िंदगी घुट जाती है। तो शहरों ने हमको भरोसा कम करना सिखाया और गांव भरोसे से ही भरे थे। परिवार ने हम, परिवार भरोसे की का प्रतीक है। बाकी जो हमने समाज विकसित किया उसमें धोखाधड़ी भी शामिल है। और माता पिता से लेकर के परिवार द्वारा मिले आचरण संस्कार हमारी ताकत थे, लेकिन हमने गाड़ी, मकान, दुकान को अपना ताकत बना करके एक ऐसा रास्ता अपना लिया जिसमें जब फंसे, उस ट्रैप में आए तो फिर फंसी रह गए, बचे नहीं। इसलिए हम हमेशा एक बात कहते हैं कि चाहे आपको नौकरी मिले ना मिले, पढ़ाई इसलिए कीजिए क्योंकि पढ़ाई रोज काम नहीं आती है, लेकिन जब दुनिया में बहुत बुरा दिन आएगा, बहुत ख़राब दिन आएगा, आपके हिस्से में बहुत दिक्कतें आएंगी, तो पढ़ाई आपका हाथ पकड़ के उठा लेगी ऊपर। ये मैं दावे से कह रहा हूँ।
इसलिए आपने देखे होंगे कि जो लोग बड़े व्यवसाय करते हैं, बड़े बिजनेस करते हैं, बड़े आर्थिक रूप से मजबूत होते हैं, अगर वो बहुत पढ़े लिखे नहीं हैं तो जब वो फंसते हैं तो उनका सुरक्षा कवच नहीं होने से फंस ही जाते हैं। लेकिन पढ़ा लिखा आदमी चूंकि उस स्तर तक फंसता नहीं है क्योंकि वो जानता है, कई चीज़ों को नियंत्रित करके चलता है, लेकिन फंसता है तो वो चूंकि वहाँ पर उसकी पढ़ाई उसको संभाल लेती है। हम कोई गलत काम करने जाएंगे, हमारी पढ़ाई हमको रोक लेगी। हम चोरी करने का मन बनाएंगे, हमारी पढ़ाई हमको रोक लेगी। तो पढ़ाई नियंत्रण का एक बेहतर उपाय है, इसलिए इसको सिर्फ नौकरी तक न सीमित रखा जाए। आप समझे ना, नौकरी तक। इसलिए गांधी जी से बात करो, टैगोर से बात करो, अंबेडकर कौन सी पढ़ाई करके डॉक्टरेट करके नौकरी कर रहे थे? हाँ? कौन सी यूनिवर्सिटी खोल ली वो, कौन से स्कूल में पढ़ाते रह गए? अरे पढ़ाई करो यार, पढ़ाई हमारी आचरण है, पढ़ाई हमारे युवावस्था का एक प्रकार से कह सकते हैं न्याय है। नहीं जवानी क्या करोगे? लिखिएगा, this committee has recommended adding a new section 376(1) under which the responsibility of administrative or military officers in the case of sexual offences, administrative or military officers in the case of sexual offences will also be fixed. Fixed. इस समिति ने एक नई धारा 376(1 को जोड़ने की सिफारिश की। उसी में क्लॉज और बढ़ाया, ए वैसे था वन एक थ्री सेवेंटी सिक्स वन ए कर लो, जिसके तहत यौन अपराधों के मामले में प्रशासनिक या सेना के अधिकारी की जिम्मेदारी भी तय होगी। This committee next has recommended provision of punishment, punishment under section 375, 376 and 509 from 7 year to 20 years, from 7 year to 20 years. इस समिति ने धारा 375, 376, 509 के तहत सजा के प्रावधान को 7 साल से लेकर 20 साल तक करने की सिफारिश की। 20 साल।
है ना। इसने बच्चा नाबालिग की उम्र बदलने की बात कोई पर कोई बात नहीं कही थी। नाबालिग की जो एज थी उस पर कोई इसका नहीं था। The committee did not recommended any change, the committee did not recommended any change in the age of minor. समिति ने नाबालिग, नाबालिग की उम्र में बदलाव की कोई सिफारिश नहीं की। इसमें इस समिति ने और भी जो बातें बताई, जैसे किसी को धमकी दे रहे हैं, भाव भंगिमा है उसका पीछा करना, किसी लड़की का पीछा करना, इस सब के लिए भी बोला था कि कुछ सजा का प्रावधान होना चाहिए, है ना। ये सब, ये सब कोई ऐसा नहीं है, सिफारिश नहीं। इस पे पार्लियामेंट में बहुत डिस्कस भी हुआ था। शरद यादव का नाम सुने होंगे, है ना। उन्होंने पार्लियामेंट में कहा था कि अगर लड़के लड़कियों का पीछा नहीं करेंगे तो विवाह कब करेंगे। <laughs> ये, ये उसका कमेंट था। तो बोले पीछा करने को आप अपराध नहीं कर सकते। जैसे इस पर भी चल रहा था कि ताकना भी अपराध है, घूरना भी, उसमें भी कह रहे थे कि 20 सेकंड अगर घूर लिया तो अपराध है। तो बोले ये कौन बताएगा कि 20 सेकंड घूरे हैं, है ना। 20 सेकंड अगर घूर रहे हैं तो अपराध हो जाएगा, पीछा कर रहे हैं तो अपराध हो जाएगा। तो उसमें आया कि भाई पीछा अगर कोई कर रहा है, अगर वो कह दिया कि नहीं हमारा घर भी इधर ही था और हमको क्या मालूम है लड़की जा रहे हैं, हम भी जैसे सब जा रहे हैं हम भी जा रहे हैं, मुकर गए। और दूसरी चीज़ है कि इन, असल में क्या होता है ना कि कोई भी क्राइम जो है ना बिना इंटेंशन के क्राइम माना नहीं जाता है। जैसे अगर आपका कोई हाथ पकड़ लिया तो हाथ पकड़ लिया, ये आपका, आपका राइट है कि वो नहीं पकड़े, लेकिन अगर उसका इंटेंशन क्राइम नहीं है तो हाथ पकड़ना ही क्राइम नहीं हो जाएगा। हो सकता है वो कहे कि ये गिर रही थी हमने पकड़ लिया, ये जा रही थी उधर दरवाज़ा था हमने कहा भाई इधर से चलो। आपने देखे होंगे कि क्राइम जो, क्राइम हमेशा इंटेंशन से होता है, ठीक है ना। क्राइम में आपका इंटेंशन है कि नहीं क्राइम का। लिखें, the Supreme Court has issued these order on a P I L, P I L. Supreme Court ने ये आदेश एक जनहित याचिका में जारी किए, PIL, in which it was said, it was said that the court has given order in 2013, in 2013 एक जनहित याचिका जारी की जिसमें कहा गया था कि कोर्ट ने 2013 में ही In 2013 regarding female fetus, female fetus and sex ratio, 2013 में ही भ्रूण हत्या और लिंगानुपात लेकर आदेश दिए थे, but the government did not take any action on it, लेकिन सरकारों ने उस पर कोई कदम नहीं उठाया। अब एक लाइन लिखिए, भारत में बच्चों के संरक्षण में बेहतरी हेतु लिखें mechanism laws, mechanism comma laws and, and bodies constituted for the protection and betterment of children in India, for the protection and betterment of the children in India. Bharat में बच्चों के संरक्षण एवं बेहतरी हेतु तंत्र, कानून व संस्थाएँ, आप बॉडीज को इंस्टीट्यूशन भी लिख सकते थे। लिखें India has more than 16 crore under 5 year, है ना, and total around 30 crore under 14 years. Children, more than children. Bharat में बच्चों की संख्या 5 साल से कम 16 करोड़ और 14 साल से कम लगभग 30 करोड़ हैं। ठीक है, ये डेटा बेटा अगर नया मिलेगा तो करेक्ट कर लेना। असल में 12 करोड़ के आसपास बच्चे मिड डे मील खाते हैं, जो सरकारी नियम से अगर देखा जाए तो 4-5 साल के बच्चे स्कूल जाते हैं और करीब 16 करोड़ बच्चे पोलियो का ड्रॉप पीते हैं, तो जो 5 साल से कम उम्र के हैं, तो अगर उसको क्लब कर देंगे तो करीब 30 करोड़ की पॉपुलेशन निकल के आती है कि जो आठवीं उठवीं तक बच्चे पढ़ते हैं लगभग चौदह उदह साल तक हो जाते हैं, आठवीं तक, क्यों यही उम्र रहती है, तो करीब 28-30 करोड़ बच्चे हैं हमारे पास। लिखें, The largest number of any country in the world, यह संख्या विश्व के किसी भी देश की तुलना में सर्वाधिक। हाँ? While the infant, while the infant mortality rate and maternal mortality rate, mortality मैं मृत्यु दर वगैरह की बात कर रहा हूं, लिखें, जबकि भारत में शिशु मृत्यु दर, शिशु तथा मातृत्व, मैटरनल, माता का और बच्चे का, in India still remain a matter of concern, अभी भी चिंता का विषय बनी हुई है। लिखिएगा, the main objective of public policy in India, the main objective of public policy in India is to promote child right to implementing child oriented. Bharat में लोकनीति का मुख्य उद्देश्य बाल अभिमुखी एवं बच्चों के प्रति संवेदनशील नीतियों, by implementing child oriented and child sensitive policies, बच्चों के प्रति संवेदनशील नीतियों, कामा, लॉस, कानूनों, प्लान्स, प्लान, प्लान, योजनाओं, प्लान्स कर लीजिए, एंड प्रोग्राम और कार्यक्रमों को लागू करके बाल अधिकारों को प्रोत्साहन देना। Twelfth last, last and twelfth, देखिए twelfth and last five year plan, five year plan approach, approach करके डैश करके लिखिए, सेमी कॉलन लगा के लिखिएगा। ये लास्ट था, इसके बाद कोई प्लान आया नहीं। बारहवीं पंचवर्षीय योजना के बाद कोई पंचवर्षीय योजना नहीं आई, लास्ट था और बारहवीं है। उसका क्या अप्रोच था लिखिएगा, children should be given पैरामाउंट प्रायोरिटी, बच्चों को सर्वोपरि प्राथमिकता दी जानी चाहिए। तो यहाँ पर ये कहा गया है बच्चा कि जैसे उदाहरण के तौर पे बात करें तो उनको एग्जिस्टेंस के पॉइंट ऑफ व्यू तो ठीक है ही है, है ना, एग्जिस्टेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ज़रूरी है ही है। अगर आप इसको इस नज़र से भी देखें कि जो आ, जैसे 18 साल तक के बच्चों को ले लीजिए तो करीब करीब तिरालीस चौवालीस करोड़ बच्चे हो जाते हैं। चौदह साल तक बोले थे तीस उस तिरालीस चौवालीस करोड़ बच्चों के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है? सबसे ज़रूरी चीज़ लोग कहेंगे पढ़ाई है। नहीं, सबसे पहले उनका लालन पालन, पोषण, रहन सहन, खान पान, ये सब हिस्सा है। ठीक है, तो इसमें माना गया कि बच्चे सिर्फ ऐसा नहीं है कि उनके साथ कोई दुर्घटना हो रही है तभी वो शिकार हो रहे हैं। अगर उनको पोषण नहीं मिल रहा है तब भी वो दूसरे तरीके से समझ लीजिए कि एक नए तरीके से कुछ प्रॉब्लम है। इसीलिए हमारे यहाँ देखेंगे एच डी I की रिपोर्ट को देखें, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को, हमारे यहाँ गिरा क्यों मिलता है? हमारे यहाँ गिरा इसलिए मिलता है कि जो चौवालीस करोड़ बच्चे हैं जीरो से अठारह के बीच, है ना, इन्हीं बच्चों में अगर आप चले जाएं तो जो बारह करोड़ बच्चे प्राइमरी स्कूल में मिड डे मील खाते हैं, और अगर हमारे देश में हर चौथा व्यक्ति गरीबी या पांचवा व्यक्ति गरीबी रेखा के नीचे है, तो इसी चौवालीस बच्चों में अगर जाके देखेंगे, है ना, तो करीब करीब दस करोड़ बच्चे तो गरीब हैं। इसी में उन्नीस करोड़ लोग अगर भुखमरी के कगार पे हैं, यानी ऑलमोस्ट आप पंद्रह परसेंट चौदह परसेंट मान लीजिए, तो कम से कम छः सात करोड़ बच्चे तो भुखमरी के कगार पे होंगे, जो पोषण नहीं मिलने से मर जाते हैं। पोषण नहीं मिलने से उनको कई बचपन में बीमारियां पैदा हो जाती हैं। ठीक है, तो इस इस समस्या को हल करने के लिए क्या करेंगे? बारहवीं पंचवर्षीय योजना ने क्या कहा? बच्चे ही प्राथमिकता में, है ना। तो सबसे पहला, जैसे हम लोग हमेशा कहते थे एग्रीकल्चर, सर्विस एंड इंडस्ट्री, हमने इंडस्ट्री को इतना विकसित कर दिया कि एग्रीकल्चर खतरे में चला गया। और आजकल मानव मस्तिष्क ऐसा बना दिया कि नौकरी नहीं तो ज़िंदगी नहीं।
क्यों? अब हमको देखे होंगे पहले गांव में मतलब खेती बाड़ी से सब कुछ हो जाता था, फिर धीरे धीरे शिक्षा तो कम ज़्यादा थी, शहरीकरण को बढ़ावा मिल गया। पहले लोग कहते थे हमें नौकरी की क्या ज़रूरत है, भगवान का दिया सब है, बाग बगीचा है, खेत खलिहान है, हमें नहीं चाहिए नौकरी। और आज अगर नौकरी नहीं है तो ये खेत खलिहान बाग बगीचा ही खतरे में है। जैसे मैं उदाहरण दूं कि मतलब किसी चीज़ को ख़राब करना हो तो उसका नैरेटिव कैसे चेंज किया जाता है। गांव ख़राब थे, ये किसने कहा? ये शहरी लोगों ने कहा। भाई गांव ख़राब नहीं थे, गांव अपनी पोजीशन के साथ काम कर रहे थे। गांव कहाँ से ख़राब हो गए? लेकिन शहरी लोगों के मिजाज जो बदले तो उनको गांव ख़राब लगने लगा। अपना काम बुरा नहीं था, लेकिन नौकरी में जो नकदी मिली और जो साफ सुथरे कपड़े रहे, उसने हमारा विचार बदल दिया कि कहाँ यार अपने काम के चक्कर में पड़े हो। और आज जब सेचुरेशन आ गया, शहर कितना बनाओगे, पानी ख़त्म हो जाएगा, सामग्री ख़त्म हो जाएगी, सड़क बनाने की जगह नहीं मिलेगी, पेड़ कट जाएंगे, पर्यावरण को लॉस हो जाएगा, हवा पानी लेना मुश्किल है, प्रदूषण हो जाएगा, सांस फूलने लगेगी, बीस ठो बीमारी हो जाएगी। तब आप पहाड़ और गांव आपको लुभाने लगे। यानी कि जब आप चाहें इस गांव ख़राब कर दें, कह दें, और जब चाहें गांव सही है, तो आपके नैरेटिव पे दुनिया चलेगी क्या? हाँ, सब शहर का पानी बर्बाद कर, चेन्नई चले जाओ पानी नहीं है, को वहाँ चले जाओ जोहानिसबर्ग और अफ्रीका वगैरह में सब कंगाल हो जाएंगे वो पानी के बगैर। पानी बिन सब सुन। पहले शहर बनाओ, कंपनी लगाओ, इंडस्ट्री बनाओ, उसमें से कचरा निकालो, गंगा में बहाओ, बाद में कहो गंगा बहुत गंदी हो गई। गंगा गंदी हुई कि गंदी की गई? नहीं, आप बताइए। फिर वो उसके लिए लगाइए गंगा की सफाई, गंगा एक्शन प्लान प्लान लाइए, उसमें भी कुछ होना नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि टैक्स पेइयों का पैसा पानी में मत बहाइए, करना धरना कुछ नहीं, बकवास दुनिया भर का।
हाँ, तो कहने का मतलब है कि, कि जब आपने शहर बनाया, सुविधा लिया, तो गांव खराब थे। अब जब यही सुविधाएं सैचुरेटेड होकर आप पर वार कर रही हैं तो आप लौट चले। तो आप अपने ढंग से हर चीज़ थोड़ी डिसाइड करेंगे। कुछ कुदरत भी है, कुछ नेचुरल भी है, कुछ नियम भी है, कुछ जीवन के आचरण और सदाचार भी है, ऐसे थोड़ी चलता रहेगा। हाँ, मतलब शहर में कोठियाँ बना लें और गांव में फार्म हाउस बना लें। काहे भाई, तुम शहर में रहो, गांव वालों को खेती करने दो। फार्म हाउस में क्या बना लिया, कोई घर बना लिया, जाके वहाँ मुर्गा पकाते हो, खा के चले जाते हो। क्यों? पिकनिक स्पॉट हो गए वो, उसी में स्विमिंग पूल बना दिया, मतलब सब सुविधा ले ले। कल सेचुरेटेड हो जाना, कह देना जिंदगी ही बेकार है। अरे हमने शहर बना कर के गांव खराब कर दिया, हमने फैक्ट्री लगा के नदी में गंदगी फैला दिया। हम कहते हैं नदी बड़ी गंदी है, बट नदी कब से गंदी हो गई? नदी गंदी की गई। गंगा नदी कब गंदी थी भैया, आप बताएंगे? कहेंगे वहां जाते जाते गंगा बहुत गंदी हो जाती है। गंगा गंदी नहीं होती है, गंगा बहुत गंदी की जाती है, समझे ना? तो आज कौन गंदा हुआ? आदमी। आदमी से गंदा आदमी नहीं मिलेगा। <laughs> आदमी से गंदा आदमी नहीं मिलेगा, आदमी से बड़ा विनाशक नहीं मिलेगा, आदमी से बड़ा विध्वंसक नहीं मिलेगा। विचारों में विध्वंस पैदा कर दे, युद्ध कर ले, आदमी से हताश आदमी नहीं मिलेगा, आदमी से बहुरूपिया आदमी नहीं मिलेगा, आदमी से धोखेबाज आदमी नहीं मिलेगा। सब आदमी ने किया है। और दोष, अरे यार जंगल उजड़ गए। अरे कमाल बात है यार, जंगल उजड़ गए कि जंगल उजाड़े गए? यहाँ कभी बासमती की चावल खेती होती थी, चावल खेती आज भी हो सकती थी, वो तो तुमने रोका उसको। चाय के बागान तुम उजाड़ो, चाय की आ, बासमती की खेती की जगह तुम बर्बाद करो, गंगा तुम गंदी करो, पेड़ तुम काटो, जंगल उजड़ गए। जंगल अपने आप उजड़ रहे हैं। जहां जंगल नहीं काटे गए वो पेड़ लहलहा नहीं रहे। पहाड़ तुम तोड़ो, हाँ, पहाड़ पर तुम बसो, रिस्क तुम डेवलप कर दो पहाड़ों के लिए। अभी देख रहा था कहाँ जोशी मठ में घरों में दरारें आ गई हैं, आई हैं कि नहीं? हाँ, तो दरार लाई गई है कि दरार आई है? दरार लाई गई है।
क्या समझे? हम लाते हैं यार, क्या बात कर रहे हो, हम लाते हैं। अच्छा, फ्रिज आपके घर में आया था कि आप लाए थे? नहीं, फ्रिज आया था, सड़क पर घूम रही थी फ्रिज, <laughs> आपका घर का दरवाजा खुला था, फ्रिज घुस गई। सोफा कौन लाया? आप लाए। फिर बैक पेन किसको हुआ? नहीं, बैक पेन आप लाए थे कि हुआ? बैक पेन हम लाते हैं। Pizza, burger, momo, chowmein, health, health को खत-, खतरे में डाला है ना, हमने डाला ना। तो भैया चाहे पर्यावरण की बर्बादी हो, चाहे गंगा की गंदगी की बात हो, चाहे शहरों ने जैसे बोला ना कि गांव को खराब किया, तो विध्वंसक तो हम ही हैं। अरे पहले के टाइम में तो दाता और प्रदाता का संबंध था, आदमी एक पेड़ काटता था तो पच्चीस ठो लगा देता था, लगाने की जगह थी ना। अब तो काटने के बाद वहाँ विकल्प खोज लेता है, लगाने की जगह नहीं है। आप जहाँ पढ़ रहे हैं ये लीची का बाग है, और अगर इसको एविडेंस देखना हो तो घूम के देख लीजिए, लीची के पेड़ आपको अभी भी मिलेंगे, है ना। तो लीची के पेड़ कहाँ गए? तब लीची म्यूजियम में देखिएगा, जैसे मम्मी नहीं है सुखा के लीची रखी रहेगी, उसको से पानी डाल डाल के आने वाले आपके बच्चे जो है ना लीची खोजेंगे कि लीची किताब में कहीं हमने पढ़ा था। हमने एक बार अपने लीची के पेड़ के नीचे फोटो खिंचाया, तो हमने फेसबुक में डाला था दो साल पहले, उसका नाम दिया था लचीली लीची। <laughs> लचीली लीची, असल में वो पेड़ के एकदम इतना नीचे तक थी वो कि यहाँ तक लीची लीची थी ऐसे। बड़ी खूबसूरत तस्वीर थी, हमने फेसबुक में डाल के लिखा लचीली लीची। वो प्रोफेसर कर्नाटक सर हैं, फॉरेस्ट यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर। उन्होंने कहा यार ज़बरदस्त नाम खोजा आपने, लचीली लीची। कभी कोई क्रिएशन होगा तो एक नाम मिला हुआ है। वो लोग एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट्री के हैं ना, आजकल महाराणा प्रताप एग्रीकल्चर एंड क्या टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी है उदयपुर में, वहाँ के वाइस चांसलर हो गए हैं। तो बोले कि ये इसको जो है कभी लचीली लीची, बड़ा खूबसूरत नाम, बड़ा कई बार वो संवाद में ये चर्चा की है।
है ना भाई। Dehradun की लीची, यहाँ की लीची, ये तो सब ठीक है, लचीली लीची <laughs> है ना, वो ठीक है। तो भैया चलो इसको कर लेते हैं। पूरे भारत में अब, अब इसमें हेडिंग बनाओ, कहाँ तक लिखे यार, क्या लिखे थे? बारहवीं पंचवर्षीय योजना यही सब बताया ना, बता दिया ना। तो हम मैं ये बता रहा था कि जो मानव विकास सूचकांक, उसे चाइल्ड डेवलपमेंट इंडेक्स भी हमारे पास एक मजबूत होना चाहिए, चाहे पेयजल की दृष्टि से हो, चाहे हेल्थ की दृष्टि से हो, हाइजीनिक की दृष्टि से हो, इन्वायरमेंट की दृष्टि से हो, यानी कि पोषणता की दृष्टि से हो, शिक्षा की दृष्टि से हो, ये सभी चिल्ड्रन का अनुकूल दशा देने की व्यवस्था है।